नमस्कार साथियों भारत से जुड़ी इंटरनेशनल खबरों की इस सीरीज में आपका एक बार फिर से स्वागत है कुछ important highlight खबरों की बात करें तो बांगलादेश में जो परिस्थितियां घटित हो रही है इसने दुनिया भर के देशों का दिमाग हिला कर रख दिया है और बांगलादेश में इस समय जो हालात चल रहे हैं शायद इसके बारे में भारत को पहले से ही मालूम था इसलिए भारत ने बांगलादेश के चारों तरफ मिलिटरी बेस को बना रखा है और वहां पर अब लगातार भारत के द्वारा सेना भेजी जा रही है जिससे इस समय बांगलादेश चारों तरफ के बॉर्डर से भारत द्वारा घिर चुका है फिर चाहे आसमान हो या फिर समुद्र या फिर जमीनी इलाका ही क्यों ना हो इन सभी में भारत की मजबूत पकड़ बनी हुई है इसके अलावा भारत भी शेख हसीना को अपने देश में शरण देकर बुरी तरीके से फंस चुका है जिससे भारत और बांगलादेश के बीच रिष्टों में दरार आ सकती है क्योंकि जिस जहाज से शेख हसीना जी बांगलादेश छोड़ कर भारत में आई हुई है वह जहाज भारत से वापस लोट चुका है लेकिन शेख हसीना अभी भारत में ही ठिकी हुई है जिसके कारण बांगलादेश के सुप्रीम कोर्ट बार एसोसियेशन की तरफ से भारत पर प्रेशर बनाया जा रहा है कि भारत बांगलादेश की पूर्व पीम शेख हसीना को गिरफतार करके उनके देश वापस भेजें। आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। क्योंकि यह आपके लिए एक सेकंड का काम है लेकिन इस से हमारी काफी बड़ी मदद होती है। दरसल इस समय देखा जाए तो भारत और बांगलादेश के बीच 4096 किलोमी की जमीनी सीमा है और हाल ही में जिस तरीके से जियो पॉलिटिक्स में मेजर चेंज देखने को मिल रहा है और शेख हसीना जी भारत में आकर शरण ले चुकी है। उससे बांगलादेश के लोगों में भारत के प्रतिगुस्सा देखने को मिल रहा है। क्योंकि शेख हसीना जब बांगलादेश को छोड़ कर भागती है तो उन्होंने यूके, सौधी अरब और अमेरिका से शरण मांगी कि उन्हें वहाँ पर रहने की जगह दें लेकिन इन दोनों देशों ने मना कर दिया, जिसके बाद ये उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद में हिंडन एयर बेस पर उतरती है और यहाँ पर उनकी सुरक्षा के कड़े इंतजाम भारत के द्वारा किये गए हैं। हिंडन एयर बेस में शरण लिये हुए 48 घंटे से अधिक का समय बीत चुका है, इस दोरान वह भार देश में शरण दे कर बुरी तरीके से फंस चुका है। यानि कि या तो भारत शेख हसीना को अरेस्ट करके उनके देश वापस भेजें या फिर भारत बांगलादेश से अपने रिलेशन को तोड़ दे। भारत के पास यही दो आप्शन है। हालांकि यहाँ पर भारत की तरफ से कोई भी डिसीजन नहीं लिया गया है, लेकिन बा बांगलादेश की परिस्थितियां बिगड सकती हैं। इसलिए भारत ने कई साल पहले ही बांगलादेश के चारों तरफ मिलिटरी बेस बना कर तयार किये हुए है। जिससे निपटने के लिए बिना मिलिटरी बेस के संभव नहीं है। आज इस रास्ते में कई बड़े जंगल, दलदली इलाके, नदियां और पहाडी इलाके हैं। लेकिन इसके बावजूद भी भारत की तरफ से बांगलादेश की चारों सीमाओं पर मिलिटरी बेस के बड और इंफ्रास्ट्रक्चर को तैयार किया गया है। देखिए, भारत ने बांगलादेश की सीमाओं के चारों तरफ कड़ी सुरक्षा का इंतजाम इसलिए किये हुए हैं, क्योंकि इसके पहले कई बार बांगलादेश की तरफ से भारत के खिलाफ विरोध प्रदर्शन इसलिए इन्हें रोकने के लिए कई साल पहले से ही भारतिय सेना मिलिटरी बेस के साथ सुरक्षा का कड़ा इंतजाम बनाए हुए है। चलिए, अब बात कर लेते हैं कि भारत के कौन-कौन से मिलिटरी बेस हैं, जो बांगलादेश के चारों तरफ मौजूद है और वह कहा पर है। सबसे पहले वायू सेना के एर बेस की बात करें, तो इसमें पहले नंबर पर आता है हासी मारा एर फोर्स बेस, जो कि बांगलादेश की सीमा से मात्र 20 किलोमीटर दूर पश्चिम बंगाल में बनाया गया है। और दूसरे की बात करें, तो वह है बागडोगरा एर फोर्स बेस और यह एर बेस भी बांगलादेश की सीमा से मात्र 30 किलोमीटर दूर पश्चिम बंगाल में मौजूद है। इसके अलावा दो और इंपोर्टेंट एर बेस पश्चिम बंगाल में मौजूद है, जो इससे थोड़ी दूरी पर है। और यदी भारतिय थलसेना क जमीनी बेस पर नजर डाली जाए, तो लगभग 6 एयर बेस ऐसे हैं, जहां से भारत की आर्मी बॉर्डर पर कड़ी सुरक्षा दे रही है। जिसमें से लगभग 4 मिलिटरी बेस ऐसे हैं, जो कि पश्चिम बंगाल से 10, 20 और 30 किलोमीटर दूरी पर बनाए गए हैं। जबक बंगलादेश के आसपास लगभग 4 नौसैनिक बेस मौजूद है, जिन में से पहला है आई एनस नेताजी सुभाष, जो कि बंगलादेश से लगभग 200 किलोमीटर दूरी पर भारत के कोलकाता में बनाया गया है। और दूसरा है आई एनस पारादीप, जो कि लगभग 400 किल किलोमीटर दूरी पर है और यह भारत के उडिसा में मौजूद है और बाकी के दो नौसैनिक बेस अंडमान निकोबार और तमिलनाडू में बनाये गए हैं, जो कि बंगलादेश से 1200 किलोमीटर दूरी पर है। जिससे अलग-अलग राज्य की सेना बांगलादेश की सीमा की तरफ तैनात है। और इस रिपोर्ट को देखें, तो इसमें साफ-साफ बताया गया है कि बांगलादेश के लगभग 500 लोगों ने भारत में एंट्री करने की कोशिश की, लेकिन भारत की Border Security Force की तरफ से उन्हे वापस लोटा दिया गया है। यानि कि देखा जाए तो बांगलादेश के लोग भारत में किसी न किसी तरीके से घुसपैट करने की कोशिश कर रहे हैं। फिलहाल भारत की तरफ से तनिक भी धिलवाई नहीं की जा रही है। लेकिन यदि इसके बावजूद भी देश को अलग-अलग देश भी भारत के खिलाफ भड़का सकते हैं ताकि भारत से बांगलादेश के रिलेशन्स बिगड़ जाए। और कुछ एक्सपर्ट का तो यह भी मानना है कि भारत ने जिस तरीके की तैयारी कर रखी है इससे भारत को शायद पहले से ही मालूम था कि आगे चल कर बांगलादेश के साथ यह घटनाएं घटित होने वाली हैं। बाकी आपको क्या लगता है कि बांगलादेश और भारत के बीच के संबंध दोबारा से ठीक होने वाले हैं या नहीं अपनी राय कमेंट में जरूर बताएं। क्योंकि बांगलादेश में जो हाला इसी तरह और भी नॉलेजबल वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आल पर जरूर सेलेक्ट करें। जय श्री राम